नमस्कार दोस्तों मैं प्रदिपुमा टुटोल वेबसाइट.com में आप सबका स्वागत करता हूँ दोस्तों आप देखें नोट जैस की स्रीज जिसमें प्रिविश वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम एमलाइब के जो कंपास उसके कैसे कनेक्ट करते हैं और कैसे हम डाटावेस को एक्सेस करते हैं लोकल जो भी आप इंसर्ट अपडेट कर उसका एफेक्ट भी इस पे हो लोकलोस में ँदर में यहां पे इंप्लॉई में जो हमरा रिकॉर्ड है यहां फे हम ने डिस्प्ले करा था आज की वीडियो में जो हम लेने जाने उसको हम यूज़ करके ये चीज़ दिखाएंगे आपको तो इस वीडियो में हम ये चीज़ करेंगे और करके देखेंगे आप भी करके देखिएगा अगर कोई डाउट होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं तो उसे आप मेश नह करें और आप अप डूट रहें हमारे वीडियो तो चली स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं दोस्तों कि आप ExpressJS अगर आपने श्टडी किया था हमारे प्रिएश वीडियो बेसिक रिक्वार्मेंट की फाइल से वह आपको मिल सके हैं तो दूस्तों यह है एक्सप्रेस अप्लिकेशन जेनरेटर जिसके बार में अलड़ी हम पढ़ चुके हैं तो मैं इसको बारे में ज्यादा बताऊंगा नहीं आपको बेसिक बता देता हूं इसकी सहयता से हम क्या ए एक्सप्रेस-डश-डश ब्यू लिखके व्यू मतलब नेंटर गडिशन कौन से रिप्रेने इजिन आप यूज करना चाहते हैं यहां पर मैं यूज करता हूं इस उसके बाद आपको जो भी आप फोल्डर के नाम से अपना एप बराना चाहते हैं तो मैं लिखता हूं माई आपके नाम से desktop पे हमारा folder बन चुका है और आपको दिखाता हूं की आगे मैं अब उसके बाद हमें मूफ करना है cd जो कि इसके नीचे आपको बता रहा है उसी इससाब से आपको काम करना है एपस देखना है तो यह आप उस पर आ चुके हैं अपने आपके फोल्डर के अंदर उसके अंदर npm को इंस्टॉल करना है डिपेंडेंसी एंपेंडेंसी हो साइर इंस्टॉल करना है जैसे यह इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद इसको फाइल को रन करके देख सकते हैं कि जो इस्टॉल हुआ है जो भी आपका फोल्डर यह बना है उसका इस्टॉक्चर क्या है वह रन करने पर कैसा डिस्पले होगा क्या लेयाउट आपको फ्रेंट पर दिखता है तो इसके जैसे install हो जाता है मैं आपको दिखाता हूँ करके इसके लिए इसको copy कर लेते हैं यह देखिए इसको copy करते हैं लाइन को और इसको paste करके अब run करते हैं तो यह देखिए यहां पर server run हो चुका है port नमबर भी देगे 3000 तो उसके लिए हम इन दोनों को बंद करते हैं फिर इसको रिफ्रेस्ट करते हैं तो यह देखिए यह अब यह जो नया इंस्टॉल हुआ उसका इस्ट्रक्चर यह है आपका एकस्प्रेस इसके अंदर वेलकम, यह इसट्रक्चर आपका बना है तो अब का folder इसको हमने कर लिया open ठीक है अब यहाँ पर आप यह देखे एक्स्प्रेस जैस यह जो है हमारा इंस्टॉल हो चुका है सारा चीज चल रही है अब इसके अंदर क्या करना है आपको दोस्तों कि अब हम जो काम करेंगे वह यह करना है कि अब इसके अंदर कि अब यहां पर इंस्टॉल ओगों मोंगोज की सारी डिपेंडेंस इंस्टॉल हो जाएगी ताकि डाटाबिस से सके तो यहां पर इस बनाएंगे जिसमें हम सारे कमांड फाइल अप्लोड जो भी छोटे-छोटे फंक्शन से वो सारे यूज करके देखेंगे यह देखें इस्टॉल हो चुका है मोंगुस अब इसके अंदर क्या करते हैं हम हमारे जो यह है में जो डायेक्ट्रिय इसके अंदर हम क्या करते हैं ए आपको याद होगा परिबिस्ट वीडियो में हमने आपको बताया भी था इंपलोई का रिकॉल्ट्ट पर हम काम करने हैं हमारे पास उसके खांझ करने क्राइब करने के लिए उतना अरह तो में उतना टाइप ना करके मैं सीधे-सीधे को connection to गाट फों। कि यहांसे कोपी कर तो फिर आप पेस्ट करता हूं और में आपको फ्राँ समझा देता हूं कि तो आपको याद हो गया यह को किस में हम क्या करते दें सब से पहले हम क्या करते मौंगू स्कों हम रिकवाए करते हैं को तुरा बढ़ा कर देता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो कि ज्यादा बढ़ा भी ठीक नहीं है ठीक है तो इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको में छोटा करता हूं कि कि छोटा नहीं हो रहा है इसमें किया होता है सबसे पहले सब्सक्राइब क więc करते हैंये सब्सक्राइब , सब्सक्राइब लिखते हैंamtर सब्सक्राइन करते है जिससे कि यहां फो यहां पे connection होता है फिर connection create करते हैं उसके बाद, a line है उसके बाद के लिए, जैसे ही हो मार हो गए, enter पर जाते हैं, और इसको connect पर लिखते हैं, connect करते हैं, mungos.connection के उससे, और इसको minus करते हैं, थोड़ा आप छोटा ही करते हैं, ठीक है अब सही दीख रहा है, तो mongos.connection करके हम एक connection यहाँ पर एक variable बना लेते हैं जिसके अंदर हमारा connection store हो गया एक तरह से अब आगे जो भी process करेंगे इस connection object के साथ हम work करेंगे हमें बार-बार हर चीज को नहीं करेंगे अब इसके बात करते हैं हम जो भी हमने schema बनाया था जो कि हमारा employee का था जैसे name हो गया था यह सारी चीज़े वह schema यहाँ पर हम define करेंगे फिर से ताकि हम उस schema को export कर सके किसी भी file के अंदर तो हम उसको employee.js module है इसके अंदर ही लिख लेते हैं तो यह रहा उसका schema का और module दोनों model और schema दोनों हम यहाँ पर टाइप करते हैं आपको दिखाते हैं यह हमारा schema है जिसके अंदर employee का schema बनाया था हमने आपको याद होगा mongos.schema के अंदर यह name था email था यह टाइप था hourly total hour और यह हमारा string उसके define क्या था किस टाइप के हमारा यह data है ठीक है उसके बाद हमने model बनाया था mongos.model employee नाम का model था हमारा और employee schema यहाँ पर यह model क्रेट करने का तरीका था और यह हमारा object बना था कर आ सकते हैं यहां पर हम ने बनाया employee MOD-le employee का माली कि हम्ने बनाया त्सके अंदर हम required कर सकते हैं require require के अंदर हम यहाँ जाते है। em,供 is explorer हमारा file है modules के अंदर है module model के अंदर हमारा file कि next number employee के से मॉडूल्स में फिर से जाते हैं और employee, slash employee यह हमेरे टाइप कर दिया, तो यह अब हमारा क्या एक्सपोर्ट हो चुका है, इसके अंदर, जो हमारा करेंगे तो data fetch करने के लिए हम जो हो एक code लिखना पड़ता है नॉर्मल सा code है जिसको कि हम यूज करके आपको याद होगा कि जो हम normal coding कर रहे थे मतब CLI पे command prompt पे जो हम code कर रहे थे आपको याद होगा कि data करने के लिए find function का यूज करते हैं आपको याद होगा कि जो भी हमारा यहां पर database का नाम होता है स्लेस हम find function का यूज करके हम data को यहां पर use create करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमने यहां पर object तो बना ही लिखा है employee का या EMP model का employee model कर देते हैं इसको EMP model ताकि समझने में असानी हो यह model के नाम से हमने यहां पर कर लिया अब इसके अंदर क्या करते हैं अब इसको नाम देते हैं employee अब इसके अंदर आप क्या करते हैं EMP model को dot find function का याद है आपको find function का करते हैं ताकि हम data को get कर सके हैं और curly braces का यूज करते हैं ताकि सारा का सारा data हमें यहां पर मिल सके हैं ठीक है अब इसके अंदर इसको पहले और बाद में हम यहां पर चोटा bracket यूज करेंगे यह आप इसके बास यह तो यह क्या होगा यह function क्या करेगा कि जितने भी employee model के अं हमारा इसके अंदर इस model के अंदर जितने भी data record होंगे और find करेगा और इसके इसके अंदर store कर देगा अब store करने के बाद इस variable को क्या करते हम एक्जिक्यूट करना होगा हमारा get command के देखिए get का route जो है मतलब get route का यूज आपको याद है क्यों राते हैं ताकि हमारा टाइटिल और welcome to express यह आपका index फाईल है जिसके अंदर आपको यहां पर यहां से एक्सप्रेश टाइटिल आ रहा था जिसको कि हम यहां पर यूज कर रहे थे इस फाईल के अंदर तो यह है तो यहां पर हम सबसे पहले क्या करते हैं इसका टाइटल यही रहने देते हैं इस यहां पिजाना पर टाइगा ठीक है र करने के लिए उनकना वडियंट इसके इसटार्ट की ओके यहां पर यहां पर यह रण करते हैं पहले ताकि हम दुवारा से इसको run कर सकें यहां पर बंद हो चुका है अब यह run होना error आ जागा ठीक है अब error आ गया है अब हम यहां पर दुवारा से इसको run करने करें डबगर से अपने यूवी टिबग एक्वल टू माई एप पॉलन एस्ट्रिक एन पीम इस्टार्ट एंटर किया तो यह स्टार्ट फिर से यह रहा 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 है कि रिफ्रेश यह हमारा कि यह हो चुका है बंद कि देखते हैं चोटा सा एरफ यह सब तो आता ही रहता है अब करते हैं नोट अब रन करते हैं एप डॉर्ट जैस को रों नोट एप डॉर्ट जैस इंप्लोई क्या इंप्लोई फाइंड इन नौट फंक्शन फाइंड ओके इसकी बात कर रहा है इस नौट फंक्शन ने कहां लगाया यहां पर यह एंप्लोई मोडल लोर्ड ये एर रारा क्यून्कि अभी हमारा व्मारा लतर में पूर नहीं किया ठीक कि सो चैस्ट मैं इसको पूरा कर लेसे उसके बाद हमाने बात करते हैं ठीक है रातेकित करते हैंडकिल कर रहा है नहीं करता है और दोस्तों यह देख Francisco हो चुका है हमारा वाइल तो जैसे रहन चुका है यहां पर चेंज हो गया यहां पर रिकॉर्ट स्थो्का यहां पे यह दो कि यहां पर हमने आपको जैन्ज क्या था टाटा मीद ओ है कि यहां में गार इसंतिक खूर कि जो भी हमारा यहां पर अपर हम emimento कर रहे हैं सेव兩個 सब्क्राइब करते हैं इस फाइल को जो भी हमारा command प्रस डाट फैच करने का तो आभ स्काउटा को है रहार में ने इंपलोई को जो मॉडल है यहां पर मторह से Can के अंदर हम क्या करते हैं सबसे पहले employee को execute करते हैं जो की हमारा employee इसके अंदर हम बनाते हैं function लेते हैं function के अंदर हमारा क्या होता है दो पैरामेटर होता है एक तो हमरा डाटविस से रिटर्न हो रहा हो यहां पर हमें मिलता है ठीक है उसके बाद यहां पर बंद करते हैं अगर क्या check करते हैं कि अगर कोई error है इस अगर इसके अंदर कोई error है तो हमें मिले और error मिलता है तो हमें throw करेंगे error को throw error error जो भी हमारा थो यह 4W ठीक है उसके बाद इंटर करते हैं अब यहां इसके बाद हम क्या करते हैं यह देखिए अब इस value को इसके अंदर एक वेरियेवल रो के अंदर रोज यह data जो भी आपके यह data के अंदर data data कर देते हैं records जो भी है records जो suitable लग रहा है records इक्वल टू जो कि हमारा डेटा है जितने भी data हमारा जो भी यहांपर यहां पर दाटे जिसके अंदर यहांसे कट करते हैं और क्या होगाесто जैसे चल्स होगा यह cuc वाला यह हमाराा फंक्शन है और जो भी एकरीप्स करेंगा और जो भी उसके अंदर करेंगा उन्द ब्रक्राइब दाटवेस में डाटवेश में वहां मिल है और यह इस डाटा नाम के वरियावल में को आजाएगा थे विक अब उसको उब अब्जेक् पर एक नामने के अंदर और औज्जेक्ट के अंदर हमने पास कर दिया सारे और इस में यहां पे करहना है तो लीए बूट्रिस्ट्रेप के लिए मैंने यहां पर लिखा हुआ है सबसे पहले हम जाए गरते हैं यह बूट्रिस्ट्रेप का जो लाइब कोड होता है CSS या Javascript CSS का जैस का उसको यहां पर हम पेस्ट करते हैं ठीक है तो इससे कि आए बूट्रिस्ट्रेप का एक परarna मिल जाएगा तो हमारा जो लेएउट होगा रोडिस्पले कराने का च यह देखिए अब हमारा डाटा यहां पर पास हो चुका है पास होने के अंदर आ रहा है तो आपको अगर नहीं पता है तरह से लूप करते हैं इसमें भी यूज करने का तरीका होता है तो यह जो ब्रैके है अंदर यह आपको मॉडूल का साइन तेंग यूज करते हैं और मॉडूल का साइन हम बंद करने के लिए उसके लिए पंद करेंगे तो उसके लिए वह रिकार्टस के नाम से हमने यहां पर बनाया हुआ है तो रिकॉर्ड उसके बाद डॉट फॉर इच यह तरीका फॉर इसमें यूज करने का ठीक है और फॉर यूज के अंदर हम फिर यहां पर स्टार्ट करेंगे एक ब्रैकेट ब्रैकेट के अंदर फिर हमारा होगा फंक्शन सब्सक्राइब अधर एक हमारा एक variable जिस नाम से हम जैसे होता है फॉर इसके बाद लिखते हैं records एज फिर एक variable करते हैं वह variable अब यहाँ पर define करेंगे मालवेजी हमने यहाँ पर define कर दिया data या रो अब जो data हमें मिलेगा ओ यहाँ पर के format में ही मिलेगा और जहां पर यहां पर हमारा बन रहा है याने कि यह हम लिखेंगे इसके बाद लिख देते हैं ताकि रोफ पूरा रिपीट होगा जो रिपीट होने वाला होता है उसके अंदर हम लिखते हैं ठीक है अब इसके अंदर लिख दिया अब यहाँ पर सेम फिर लिखेंगे हमेर मॉड़ूल क्योंकि हमें बंद भी करना पदेगा हमने स्टार्ट किया ये अंदर हमारा ऑएगा टीडी अब यह देखें कितने वेलू एक दो तीन चार पांच जए तो हमें छे टीडी हम यहाँ पर बना लेते हैं एक दो टीन चार पांच छे यह हमारा टीडी है बन चुका है अब इसके अंदर डाटा हमें डिस्प्ले कराने के आपको तरीका अ नियुदे आंप दीखा हू के टेस्ट करें दीजिए अब यहां पिदेखिए सबसे पहले हमने चाम चाहिए तो डाँटानि हम चलते हैं हम हमने यहां पने ज्या गया है नेम दाया एमेル लिए इटैञ गाए तो से यहां अब लिखेंगे रों क्योंके रो के अंदर यह data हमारा रहा है dot name फिर यह लिखेंगा row dot email क्योंकि हमारा email है ठीक है उसके बाद हमने क्या दिया यह type email के बाद हमारा है इटाइब आवर लेट हमके लिखेंगे row dot e-type ठीक है उसके बाद हमारा आएगा इटाइप बाद आवरली रेट हमारा है रो डॉट फिर यहां चेक कर लेते हैं क्या है वैल्यू आवरली रेट हम चलते हैं आवरली रेट हो यू और यल वाई यह यह aya आवरली रेट है कि उसके बाद टोटल आवर काउपि कर लेते हैं यहां से यहां से यहां प्लिकते हैं row dot total hour ठीक है फिर यहां पे last row dot हमारा टोटल इमाउंट हमारे यहां पर टोटल के नाम से है अगया ज़ीक है अब इसको सेव करते हैं सेव करने के बाद अब जब रन करेंगे तो इसमें टाटा अब डिस्प्ले होना चाहिए रिकॉर्ड भी यहां पर एर अधर्या क्या है क्या दिया रिकॉर्ट सी तो दिया है को भी करते हैं इसको एक बार और यहां पर करते हैं कि सेफ करते हैं रिफ्रेश करते हैं यहां अभी भी कुछ डाटा मेरा रहे रहे है रो इंडेक्स इसको सेफ किया यह सेफ हुआ है इसको क्लोज करते हैं कनेक्शन को दुवारा से रन करते हैं क्योंकि हो सकता है अब दुवारा से डिवक करते हैं इक वल्टू यहां भी लिखते हैं माई एप्स ठीक है इस ट्रेक एंप्यम इस्टार्ट यह दुवारा से हमारा स्टार्ट होगा अब अब देखिए साइज यह अब रन कर जाए यह दिखिए वहीं कनेक्शन का था कि एक बार रन हो चुक अब करें यहां पर ईसके अंदर जेखेंगे फॉट हमने यह देखिए यह दिए सबस्ट लेट और यहां पर form के थूर भी इंसाट कराएंगे इसके नीचे एक form बनाएंगे जिसके अंदर यह data इंटर करेंगे manually और update कराएंगे यह दिखें email का data भी नहीं आ रहा है एक बाट चेक करें email code में क्या कलती है email email अच्छा small की जो capture हो गया है small होगा है small save कि हमने हो सकता है अगर आगया तो ठीक है अगया ठीक है इसको अब रन करने के जब अतनी परिद्वार तो यह देखिए रिफ्रेश हो चुका है और यह data हमें display हो गया तो इस तरह से आप data display करा सकते हैं तो इसमें तीन चीज़ें बेसिक हैं जो कि हमारा जैसे हम इस जैस का structure है जो भी हमारा application generator उसके थुरू इंस्टॉल करने के बाद एक module बनाया हमने उसके अंदर employee का एक file बनाया employee.js का module बनाया जिसके अंदर हमने mongos को require किया है connection बनाया है फिर connection को यहां पर start किया है इतना basic है उसके बाद अब दूसरे step है हमारा कि जो भी हमने schema बनाया था database में value insert कराने का employee का वह schema हमने यहां पर define किया है और इस schema के बाद हमने उसको model बनाया है model बनाने के बाद उस model object को हमने किया के export कर लिया है ताकि एक common file बना के हम किसी भी model को आप कहीं भी उचा कर सकते हैं किसी भी फाइल में तो इसके अंदर आप हमने model को हमने यहां पर call क्या index file के अंदर जो के माल रूट फाइल के अंदर है ृट जो इंडेक्स जाहसे उसके अंदर हमने स्मोडूल को क्या कर किया उसके बाद इस इस module को शो हमने एक्स पोडिल को इस मॉडल को जो इंपलोई को do Most को हमने यहां पर मॉडल को सब्सकर सकते हैं इस थरह से हम यहां पर कtiिंग करने और यहां फेहां पर फ़क्त करा दिया उसके अंदर होने के बाद शर्न होता है यहां पर बना सकते हैं इसके बाड़ बनाके यह सेम कोड यहां पर युज कर सकते हैं यहां पर इंडेक्स पर इंडेक्स के अंदर हमने टाइटिल चेंज किया जो कि हमारा Employee Records के नाम से दिया और उसके अंदर दूसरा object बनाया रिकॉर्ट का जिसके अंदर हमारा जो भी data आ रहा है डाटावेस से उसको पास कर रहा है और इस फाइल डाटा को हम हम टेट करने के बाद करने के बाद सम्द्राइए के नदर हम बाइट के बाद से उसी दर हम ने यहां पर किया ए태 के अंदर जो तरीका है वह है रिकॉर्स फॉर से इसका परमीटर के साथ यहां पर डिस्प्ली कराते हैं यह यह फॉर्मेट है डिस्प्ले कराने का मिलते हैं आजके लिए रूखता हूँ नेक्स वीडिघियो में आपको दिखाऊंगा की कैसे हम एक से घ्रपिम्स से इंसे और वहां पर दिस्प्ले कराएंगे आज लिए रुखते हैं नेक्स वीडियो में इंस्ट वीप बिसक्स करेंगे तब तक लिए बाई-बाई टेख के अपना ख्याल रखें